Hello and welcome, आपके साथ मैं हूं अभिलाषा पाठक और आप देख रहे हैं E24 की स्पेशल सीरीज दरार। यहां हम आपको बताते हैं bollywood के सितारों की जानी दुश्मनी की कहानी। आज हम बात करेंगे bollywood की सक्सेसफुल और बेहद खूबसूरत दो actresses sridevi और madhuri dixit के बारे में। सुपरस्टार sridevi और मनमोहिनी धक-धक गर्ल madhuri dixit के बीच 90s के दौर में ऐसी कोल्ड वॉर शुरू हुई थी जिसे देखकर सभी हैरान रह गए थे। हम आपको बताएंगे कि कैसे और क्यों sridevi madhuri dixit को लेकर इनसिक्योर हो गई थी और अपने कॉम्पिटिटर से चिढ़ने लगी थी।
एक थी bollywood की लेडी अमिताभ, तो दूसरी थी धक-धक गर्ल। 1988 से लेकर 1996 तक का दौर sridevi और madhuri dixit की कोल्ड वॉर के नाम रहा। 80 के दशक में bollywood में sridevi का सिक्का चलता था, लेकिन 90 के दशक में sridevi की सत्ता madhuri dixit की वजह से डोली। एक नई नवेली अभिनेत्री madhuri ने bollywood में रानी की कुर्सी पर काबिज sridevi को कुछ इस तरह टक्कर दी कि सफलता रेत की तरह sridevi के हाथों से फिसल गई। sridevi ने फिल्मों में लंबी पारी खेली। शुरुआत उन्होंने बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट की थी। सिर्फ 4 साल की उम्र में sridevi ने एक्टिंग की दुनिया में कदम रख दिया था। कई साल तक sridevi चाइल्ड आर्टिस्ट की भूमिका अदा करती रही। एक्टिंग के लिए sridevi ने जो सबसे पहला त्याग किया था वो था उनकी पढ़ाई का। जी हाँ, बचपन से ही sridevi एक्टिंग में इतने व्यस्त हो गईं कि उन्हें स्कूल या कॉलेज जाने तक का समय नहीं मिला।
sridevi ने अगर कुछ खोया तो बहुत कुछ पाया भी था। ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं की, स्कूल कॉलेज नहीं जा पाई, लेकिन सफलता के उस मुकाम पर पहुंच गई थी जहां उन्हें मेगास्टार लेडी अमिताभ जैसे खिताब मिले। लेकिन सफलता के नशे में चूर जब sridevi दूसरों के रोल कटवाने और अपने मन मुताबिक स्क्रिप्ट लिखवाने में बिजी थी, तब bollywood में एंट्री लेती है मनमोहिनी madhuri. और जब madhuri ने एंट्री ली है तो तकरार तो पड़नी ही थी।
sridevi को एक्टिंग से प्यार था और उसी प्यार को उन्होंने अपनी जिंदगी अपना जुनून बना लिया। कहते हैं 80 के दशक में sridevi के नाम का डंका बजता था। sridevi जिस फिल्म में होती उस फिल्म में वह अपने सभी को एक्टर्स पर भारी पड़ती।
चुलबुली शोख अदाओं वाली sridevi इंडस्ट्री की सबसे महंगी स्टार थीं। वो पहली ऐसी अभिनेत्री थीं जिन्होंने मेन वर्ल्ड कहे जाने वाले bollywood में अभिनेताओं को जबरदस्त टक्कर दी थी। उस समय वह सुपरस्टार अमिताभ बच्चन के बराबर फीस चार्ज करती थी। फिल्मों में रोल उनकी पसंद के हिसाब से लिखे जाते थे। अपना रोल दमदार रखवाने के लिए sridevi ने को एक्टर्स के रोल पर कैंची चलवाने से भी कभी गुरेज नहीं किया। sridevi का रसूख ऐसा था कि एक बार उन्होंने जिसे दुश्मन मान लिया उससे कभी बात नहीं की। कुछ ऐसी ही दुश्मनी उन्होंने जया प्रदा के साथ भी निभाई थी। जया प्रदा और sridevi ने कई फिल्मों में साथ में काम किया। तोहफा, औलाद, नया कदम, मवाली, मकसद जैसी फिल्मों में जया और sridevi साथ नजर आई। लेकिन ये सभी जानते हैं कि ये दोनों अभिनेत्रियां एक दूसरे को फूटी आंख नहीं सुहाती थीं। हद तो ये थी कि इनका पैचअप करवाने की जिसने भी कोशिश की उसके हाथ निराशा ही लगी। एक कमरे में 2 घंटे तक बंद किए जाने के बाद भी जया प्रदा संग sridevi ने अपने गिले शिकवे दूर नहीं किए। जया प्रदा पर जो भारी पड़ी उस sridevi को सबसे बड़ी टक्कर madhuri dixit ने दी। वो साल था 1980 का। 80 का दौर खत्म होने को था और 90 का दौर दस्तक दे रहा था। 1988 में रिलीज हुई फिल्म तेजाब। एन चंद्रा की फिल्म तेजाब में madhuri ने एक ऐसी डांसर का रोल प्ले किया था जिसे अपने पिता के दबाव के चलते मजबूरी में स्टेज पर डांस करना पड़ता था। 1 2 3 गाने में madhuri ने ऐसी मनमोहक अदाएं दिखाई कि इंडस्ट्री में madhuri के नाम की आंधी आ गई।
दिलकश मुस्कान, गजब का डांसिंग टैलेंट और बला की खूबसूरत madhuri bollywood के रण में एक और अभिनेत्री sridevi को टक्कर देने आ गई थी। madhuri अपने साथ जो आंधी लेकर आई थी वो इतनी शक्तिशाली थी कि पहली बार sridevi को अपना सिंहासन डोलता नजर आ रहा था। 90 का दौर आते आते sridevi के जलवों में थोड़ी कमी जरूर आई, लेकिन फिर भी वो शीर्ष पर काबिज थी। लेकिन कहते हैं ना कि जब आप शीर्ष पर पहुंच जाते हैं तो आपको वहां से नीचे गिरने का डर ज्यादा सताने लगता है। कुछ ऐसा ही sridevi के साथ होने लगा था। madhuri की सफलता से sridevi चिढ़ने लगी थी।
तेजाब की सफलता के बाद madhuri के पास फिल्मों का अंबार लग गया। 1989 में madhuri ने एक के बाद एक कई हिट फिल्में दी। सुभाष घई की फिल्म राम लखन, प्रेम प्रतिज्ञा, त्रिदेव और परिंदा जैसी फिल्मों की सफलता ने madhuri को एक साल के अंदर ही sridevi के सामने लाकर खड़ा कर दिया। 1989 में ही sridevi ने भी चांदनी और चालबाज जैसी फिल्मों के जरिए टिकट विंडो पर अपना दम दिखाया था। चालबाज में डबल रोल प्ले करने के लिए sridevi को बेस्ट actress का फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। लेकिन पहली बार sridevi को अपनी ये जीत इतनी मीठी नहीं लगी, क्योंकि उनकी जीत की मिठास में नमक घोलने का काम किया madhuri की सफलता ने।
90 का दौर आते आते Madhuri का कद इंडस्ट्री में बढ़ने लगा। जयाप्रदा को धूल चटा चुकी sridevi इस बार भी हार मानने के लिए तैयार नहीं थी, तो Madhuri भी sridevi के सिर से नंबर 1 का ताज छीनने को बेताब थी। 1992 में दोनों के बीच जबरदस्त मुकाबला देखने को मिला। उसी साल रिलीज हुई Madhuri की फिल्म बेटा और sridevi की फिल्म खुदा गवाह। खुदा गवाह में अमिताभ बच्चन के साथ काम करने के लिए sridevi ने शर्त रखी थी कि वह फिल्म में तभी काम करेंगी जब उनका रोल अमिताभ बच्चन के बराबर होगा। sridevi की यह शर्त उनके हक में भी रही। खुदा गवाह साल की ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से थी। बेनजीर और मेहंदी के डबल रोल में sridevi ने इतनी दमदार अदाकारी की कि वह फिल्म फेयर अवार्ड के लिए नॉमिनेट भी हो गई। लेकिन ये जंग वो Madhuri से हार गई। फिल्म बेटा के लिए फिल्म फेयर अवार्ड जीतकर Madhuri ने sridevi को हार का स्वाद चखा दिया। Bollywood की नई धक-धक गर्ल बनकर Madhuri सिल्वर स्क्रीन पर लोगों के दिलों को धड़काने लगी। Madhuri के नाम से ही टिकट विंडो पर भीड़ जुटने लगी।
Madhuri के आने से लोगों के दिलों को धड़काने से चांदनी की चमक कम पड़ने लगी थी। sridevi ने लेकिन हार नहीं मानी, एक आखिरी कोशिश की। हालांकि इस बार उनके हाथ सफलता कम असफलता ज्यादा आई। इंडस्ट्री को Madhuri की अदाएं भाने लगी थी। एक के बाद एक उनकी फिल्में हिट हो रही थी। वहीं sridevi के हिस्से सिर्फ मायूसी लग रही थी। लेकिन 1996 में sridevi ने कुछ ऐसा किया कि लगा जैसे अब पुरानी sridevi लौट आई और ये देख Madhuri की धड़कनें भी बढ़ गई थी।
1992 में बेटा की सफलता को Madhuri ने 1993 में भी दोहरा दिया। सुभाष घई की क्राइम ड्रामा फिल्म खलनायक में Madhuri ने एक अंडरकवर पुलिस ऑफिसर की भूमिका निभाई थी। गंगा के रोल में Madhuri बिजली की तरह चमकी। दर्शक Madhuri के ऐसे दीवाने हुए कि जब जब वह स्क्रीन पर आती, थिएटर में बैठे लोग सीटियां बजाने को मजबूर हो जाते। खलनायक को देखने के लिए थिएटर के बाहर इतनी बड़ी तादाद में भीड़ जुटती कि भीड़ को रोके रखने के लिए पुलिस को भी कड़ी मशक्कत करनी पड़ती। Madhuri और sridevi के बीच कांटे की टक्कर शुरू हो गई थी। आलम ऐसा रहा कि दोनों जहां भी मिलती एक दूसरे को इग्नोर करती। दुआ सलाम या हालचाल पूछने का तो सवाल ही नहीं उठता था। अखबारों और फिल्मी मैगजीन्स में दोनों दिग्गज अभिनेत्रियों की कोल्ड वॉर सुर्खियां बटोरने लगी थी। इस दौरान sridevi ने चंद्रमुखी, लाडला, चांद का टुकड़ा, बंजारन, हीर रांझा और आर्मी जैसी फिल्मों में काम किया, लेकिन उनकी सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर दम तोड़ने लगी। Madhuri सफलता की सीढ़ियां चढ़ती जा रही थी तो sridevi का करियर ढलान पर था। और फिर 1996 में आई फिल्म जुदाई, sridevi का जादू फिर चला। जुदाई सुपर हिट रही। इस बार madhuri dixit को डर लगा। Madhuri को लगा कि नंबर 1 का जो ताज उन्होंने sridevi के सिर से उतारकर खुद पहना है, वो कहीं दोबारा sridevi उनसे छीन ना ले।
लेकिन Madhuri की सांस में सांस तब आई जब sridevi ने फिल्मी पर्दे को छोड़ने का फैसला ले लिया। sridevi की जिंदगी में बोनी कपूर आ गए थे। बोनी से शादी से पहले ही sridevi प्रेग्नेंट थी, लिहाजा sridevi ने शादी करके अपनी गृहस्थी संभालने का फैसला कर लिया और Madhuri के लिए bollywood का रण खाली छोड़ दिया।
Sridevi ने फिल्मों को अलविदा कहा तो ये मत समझिएगा कि Madhuri से उनकी कोल्ड वॉर खत्म हो गई। ये तो सिर्फ इंटरवल था, पिक्चर तो अभी बाकी थी मेरे दोस्त। साल 2007 में madhuri dixit ने फिल्म आजा नचले से कमबैक किया, तो वहीं sridevi ने फिल्म इंग्लिश विंग्लिश से कमबैक किया। दूसरी पारी में कौन किस पर भारी पड़ा देखिए।
Madhuri जब अपने फिल्मी करियर के शीर्ष पर थीं, तभी साल 1999 में उन्होंने डॉक्टर श्रीराम नेने से शादी की और फिल्मी दुनिया को अलविदा कहकर अमेरिका में जा बसी। लेकिन Madhuri bollywood से ज्यादा दूर नहीं रह पाई। 2007 में उन्होंने यशराज बैनर की फिल्म आजा नचले से वापसी की। Madhuri की कमबैक फिल्म आजा नचले की चर्चा तो खूब हुई, लेकिन Madhuri अपना वो पहले वाला जादू दिखाने में नाकामयाब रही। लिहाजा Madhuri ने कुछ एक्सपेरिमेंटल रोल भी किए। गुलाबी गैंग और डेढ़ इश्किया जैसी फिल्मों में वो नजर आई, लेकिन बात नहीं बनी। वहीं 2012 में sridevi ने भी गौरी शिंदे की फिल्म इंग्लिश विंग्लिश से कमबैक कर लिया। कमबैक के लिए sridevi ने रोल अपनी उम्र के हिसाब से चुना, एक ऐसी माँ का जो इंग्लिश बोलने में कच्ची है लेकिन हौसले की एकदम पक्की है। फिल्म हिट रही। लड्डू बना बनाकर अंग्रेजी के पाठ पढ़ाने वाली माँ के रोल में sridevi हिट रही। इंग्लिश विंग्लिश की सफलता के बाद sridevi के पास फिल्मों की लाइन लग गई, लेकिन sridevi इस बार जल्दबाजी के मूड में नहीं थी। खास बात यह है कि इंग्लिश विंग्लिश के प्रमोशन के दौरान sridevi उस डांस रियलिटी शो में भी गई जिसे madhuri dixit जज कर रही थी। तब दोनों ही अभिनेत्रियों ने मिलकर स्टेज पर डांस भी किया था। दोनों को देख यूं लगा जैसे इनके बीच झगड़ा कभी था ही नहीं, लेकिन ये तो दर्शकों का वहम था जो दूर हुआ साल 2015 में, जब एक अवार्ड शो के दौरान sridevi ने रेड कारपेट पर madhuri dixit को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया था। Madhuri का कमबैक पूरी तरह से असफल रहा, जबकि 2017 में sridevi ने एक और दमदार परफॉर्मेंस दी फिल्म मॉम में। sridevi इस फिल्म का हीरो थी और सभी पर भारी थी। sridevi आंधी बनकर लौट रही थी कि अगले साल फरवरी 2018 में तूफान आ गया। sridevi हमें छोड़कर जा चुकी थी। दुबई में होटल रूम के बाथ टब में दुर्घटनावश डूबने की वजह से sridevi की मौत हो गई थी। sridevi को अंतिम विदाई देने तब madhuri dixit, जया प्रदा दोनों ही अभिनेत्रियां पहुंची थीं। किसी वक्त में जया और Madhuri दोनों ही sridevi की सबसे बड़ी दुश्मन थी, लेकिन सिनेमा की पहली सबसे बड़ी सुपरस्टार को अंतिम श्रद्धांजलि भेंट करने ये दोनों ही अभिनेत्रियां पहुंची थी।